हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे JK Study Stuff में। आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं DU कॉलेज के ऐसे स्टूडेंट जो सोल, रेगुलर या फिर एनसी वेब से बिलोंग करते हैं और साथ ही साथ वो अभी फर्स्ट सेमेस्टर में और उनके पास जो कोर्स है वो है BA political science honours और इसके अंदर एक बुक या फिर सब्जेक्ट जिसे आप कह सकते हो वो है Understanding Political Theory, जिसको यूपीटी भी कहते हैं, ठीक है। और इसके Unit 4th के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे जो कि है नारीवाद। नारीवाद का जो फर्स्ट पार्ट है वो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ एंड इससे पहले मैं यूनिट थर्ड तक की जो वीडियोस है वो कवर कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, जो यूपीटी मतलब Understanding Political Theory की यूनिट फर्स्ट से लेकर फोर्थ तक नारीवाद का जो फर्स्ट पार्ट है वहाँ तक मैं वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आपको आई बटन दे रखा है, वहाँ पे क्लिक करके आप वीडियो की प्लेलिस्ट को ओपन करके वीडियो को देख सकते हैं। सो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे नारीवाद के सेकंड पार्ट के बारे में। इससे पहले वाले पार्ट हमने ने क्या करा था, इंट्रोडक्शन पढ़ा था जो कि Feminism या फिर जो नारीवाद है उससे रिलेटेड था। इस वीडियो में हम जानेंगे कि नारीवाद की लहरें के बारे में, मतलब नारीवाद की तीन लहर है, पहली, दूसरी और तीसरी। वो लहर हम जानेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी जाती है कि नारीवाद की धाराएं बताइए या नारीवाद की लहरें बताइए, तो आप लिख सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर नारीवाद का कोई सा भी क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आपको परिचय मतलब कि इंट्रोडक्शन लिखना है, then उसके बाद जो आपसे पूछा जाए वो आपको अपने एग्जाम में लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, नारीवाद की लहरें। तो पहली लहर नारीवाद की है, देखो जब नारीवाद की शुरुआत हुई थी, और दूसरी लहर है जो बीच वाला पार्ट होगा, मतलब बीच वाला समय था, ठीक है। फिर तीसरी लहर जो थी ना वो अभी तक चल रही है, ठीक है। मतलब तीन धाराएं हैं, पहली धारा, दूसरी धारा और तीसरी धारा, ठीक है। या फिर तीन लहर है, पहली लहर, दूसरी लहर और तीसरी लहर नारीवाद की। तो पहली लहर जो थी वो सबसे पहले चलाई गई थी, दूसरी लहर जो थी वो कुछ समय पहले ही ख़त्म हुई है। तीसरी लहर क्या थी, तीसरी लहर में ना जो समय चल रहा था पहले का उससे लेकर आज तक वो चल रही है, ठीक है। अब ये लहर क्या है ये देखते हैं। देखो लहर में ना नारीवाद की ना मांग ही होती है, मतलब महिलाओं के द्वारा कुछ मांगे जो है वो पूरी करने के लिए रखी जाती है। कुछ मांगे ना महिलाएं करती है कि हमारे को ये अधिकार या फिर ये नियम हमारे हमारे लिए नहीं बनाए गए, केवल पुरुषों के लिए बनाए गए, तो हमें भी इसमें क्या चाहिए, अपना हिस्सा चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए ना लहर बनाई जाती है, मतलब पहली लहर, दूसरी लहर, तीसरी लहर, वेव्स जिसे हम बोलते हैं ना वो है। तो देखो पहली लहर के अंदर क्या मांगे रखी गई थी और ये कब शुरू हुई थी उसके बारे में हम देख लेते हैं। तो नारीवाद की सबसे पहली लहर 19वीं सदी के अंत में तथा 20वीं सदी के शुरुआत में आई तथा ये पूरे पश्चिमी दुनिया में घटित हुई थी। मतलब पश्चिम जो देश है, दुनिया हम कह सकते हैं उसे, जिसमें ऐसे कंट्री आते हैं जिस जिन्होंने क्या कर चुके, जो क्या कर चुके हैं, अपना डेवलपमेंट कर चुके हैं, ठीक है। पश्चिमी दुनिया जैसे अमेरिका हो गया, ठीक है, बहुत सारे ऐसे कंट्री जो डेवलप हो चुके हैं वो आते हैं पश्चिमी दुनिया में। तो वहाँ पर क्या हुई थी, ये घटित हुई थी, पहली लहर आई थी पश्चिमी दुनिया में, याद रखना पूरे वर्ल्ड में नहीं आई थी, पश्चिमी दुनिया में आई थी। केवल ऐसे कंट्री जो विकसित हो चुके हैं वाले कंट्री में क्या आई थी, पहली लहर आई थी नारीवाद की, क्योंकि वहीं पे ही स्टार्टिंग देखने को मिली थी नारीवाद की। फिर धीरे धीरे क्या हुई, पूरे दुनिया में फैल गई। तो देखो पहली लहर जो थी वो पूरे पश्चिमी दुनिया में घटित हुई थी। महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ करते थे, तो महिलाओं ने नारीवाद की पहली लहर में कुछ मांगे रखी जो कि नीचे लिखी हुई है या निम्नलिखित है। पहला कि हमारे साथ क्या किया जाए, समानता का बर्ताव किया जाए। ये पहली मांग है महिलाओं के द्वारा जो की गई थी या स्त्रियों के द्वारा जो की गई थी पश्चिमी दुनिया में। दूसरी मांग क्या थी, विवाह में किसी प्रकार का कोई भेदभाव ना होना, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए मैरिज में। थर्ड बोला गया पारिवारिक संपत्ति पर हमारा भी अधिकार हो, मतलब मान के चलो कि संपत्ति है, पारिवारिक संपत्ति, ये नहीं है कि अगर मान के चलो एक भाई और एक बहन है, ठीक है, तो ये नहीं है कि जो भी संपत्ति होगी वो केवल भाई को मिल जाएगी, ठीक है, उस पर स्त्री का भी या फिर जो उसकी बहन है उसका भी अधिकार होना चाहिए। तो पारिवारिक संपत्ति पर हमारा भी मतलब महिलाओं का भी हक या अधिकार होना चाहिए। फोर्थ मांग रखी गई थी, चौथी मांग ये थी राजनीतिक शक्ति हमें भी प्रदान की जाए ताकि हम चुनाव लड़ सके, ठीक है, मतलब चुनाव में खड़े हो सके और दूसरी बार वोट भी दे सके, क्योंकि पहले महिलाओं को वोट देने का भी अधिकार नहीं था, ठीक है। लेकिन बाद में जब सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार आया जो कि अपने संविधान में भी शामिल किया गया, तो उसके तहत महिलाओं भी, महिलाएं भी क्या कर सकती है, और 18 साल के ऊपर का व्यक्ति, ठीक है, वयस्क जिसे हम बोल सकते हैं, जब वो हो जाता है तो वो वोट दे सकता है, ठीक है, बिना किसी लिंग जो है उसके आधार पर, मतलब किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होता सार्वभौमिक अधिकार के अंतर्गत, ठीक है। व्यक्ति क्या कर सकता है, 18 साल से अगर 18 साल का या फिर 18 साल से ऊपर का है तो वो वोट दे सकता है। तो देखो फोर्थ जो है ना, राजनीतिक शक्ति हमें भी प्रदान की जाए, तो ये मांगे रखी थी किसने, महिलाओं ने। फिफ्थ बोला गया महिलाओं को आर्थिक अधिकार, मतलब पैसे कमाने का अधिकार, अगर उनके पास कोई स्किल है और वो अगर पैसे कमाना चाहते हैं या मार्केटिंग वगैरह कुछ भी करना चाहते हैं तो उनको अधिकार दिया जाए। इन सब की मांगे पहली लहर में नारीवाद में रखी गई थी। नारीवाद की जो पहली लहर हुई थी उसमें रखी गई थी ये सारी की सारी मांगे। तो ये तो अपनी पहली लहर बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, कब आई थी ये लहर, 19वीं सदी के अंत में आई थी, 20वीं सदी की शुरुआत में आई थी, ठीक है। और ये कहाँ पर आई थी, पश्चिमी दुनिया में आई थी। फिर ये क्यों आई थी, क्योंकि महिलाओं के साथ पहले अत्याचार हुआ करते थे इसलिए ये आई थी लहर, ठीक है। नारीवाद जो है, नारीवाद का कॉन्सेप्ट आया था, उसको ही कह सकते हैं हम पहली लहर। फिर महिलाओं ने क्या करा था, अपने अत्याचारों से मुक्ति पाने के लिए कुछ मांगे रखी, ठीक है, हमारे साथ ये ये किया जाए, तो पाँच से छः पॉइंट है वो आपको पढ़ने हैं पहली लहर के अंतर्गत। फिर देखो अब दूसरी लहर में क्या हुआ, थोड़ा टाइम क्या हो गया, बीत चुका था। अब नारीवाद का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या हो गया, मजबूत हो गया बहुत, ठीक है। धीरे धीरे लोग क्या हो गया, पश्चिमी दुनिया से ना भी ये बाहर निकलने लग गई। मतलब नारीवाद का जो कॉन्सेप्ट था पहले वो कहाँ पर था, केवल पश्चिमी दुनिया में था, विकसित देशों में था। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, ये और बढ़ने लगा, क्योंकि महिलाओं, देखो पूरी दुनिया में ना कोई ऐसा कंट्री नहीं है जहाँ पर महिलाओं के साथ अत्याचार या शोषण ना हुआ हो, ठीक है। तो सबसे पहले नारीवाद की जो भूमिका हमने देखी वो कहाँ पर आई थी, पश्चिमी दुनिया में। लेकिन पश्चिमी दुनिया में ही थोड़ी ना हो रहा था महिलाओं के साथ शोषण, बल्कि पूरे दुनिया में हुआ करता था, अभी भी होता है। देखो कोई भी ऐसा कंट्री नहीं जहाँ पे महिलाओं के साथ शोषण या फिर जो अत्याचार है वो ना हुआ हो। तो पश्चिमी दुनिया में नारीवाद की लहर पहली लहर देखने को मिली। तो धीरे धीरे जैसे टाइम स्पेंड होता गया, नारीवाद को मतलब ज़्यादा टाइम हो गया, तो उसके बाद क्या हुआ, दूसरी लहर आ गई। दूसरी लहर मतलब कि थोड़ा सा ये क्या हो गया, विकसित हो गया, थोड़ा सा इसका और विकास हो गया। नारीवाद का जो कॉन्सेप्ट था वो पश्चिमी दुनिया से बाहर निकला और भी देशों में फैला। फिर तीसरी लहर आई, तीसरी लहर तो ऐसी फैली जो कि पूरी दुनिया में ही क्या फैल गया, नारीवाद फैल गया, ठीक है। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, कॉन्सेप्ट बड़ा हो गया। तीसरी लहर के बाद कुछ लहर आई नहीं, क्योंकि अभी भी ये चल रही है और बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। इवन अभी भी क्या होता है, कई बार महिलाओं के साथ शोषण होता है, उनके साथ अत्याचार होता है, ठीक है, और उनको इंसाफ भी नहीं मिल पाता। तो तीसरी लहर के थ्रू उसको भी ठीक किया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर जो भी अधिकार बचे हुए थे जो पहली लहर या दूसरी लहर में नहीं उठा पाए ना, मांगे महिलाओं ने जो मांगे पहली लहर और दूसरी लहर में नहीं उठा पाई थी महिलाएं, तो वो तीसरी लहर में रख दिया गया। जितने भी अधिकार थे वो तीसरी लहर में आ गए थे। देखो अभी हम पढ़ेंगे, पहले दूसरी लहर देख रहे थे हम। तो देखो दूसरी लहर जो थी ना थोड़े समय बाद आई थी, सन 1960 के दौरान दूसरी लहर नारीवाद की शुरुआत हुई, ठीक है। दूसरी लहर की जो नारीवाद है उसकी शुरुआत हुई थी 1960 में, ठीक है। दूसरा पॉइंट इसका निकल गया था, इसके अंदर महिलाओं के द्वारा पितृसत्तात्मक समाज को अंत करने पर बल दिया गया। जो पितृसत्तात्मक जो समाज है उसको अंत करने पर क्या दिया गया, बल दिया गया था दूसरी लहर के अंतर्गत। क्योंकि पुरुष प्रधान समाज है या पितृसत्तात्मक जो समाज है ना, जब तक ये रहेगा महिलाओं को समानता का जो अधिकार है वो कभी नहीं मिल सकता। जब तक पितृसत्तात्मक समाज रहेगा जब तक महिलाओं को क्या नहीं मिलेगा, समानता का अधिकार, या उनको मतलब समाज में समानता स्थापित ही नहीं हो सकती स्त्री और पुरुष के बीच में, ठीक है। वो अंतर बना ही रहेगा जब तक पितृसत्तात्मक समाज रहेगा। तो अगर पितृसत्तात्मक समाज का अंत हो जाता है तो फिर क्या होगा, महिलाओं को भी समानता का अधिकार मिल जाएगा, जो कि पुरुषों को अधिकार प्राप्त है वो अधिकार स्त्रियों को भी मिलने लगेंगे। ठीक है, तो दूसरी लहर के अंतर्गत ये हटाया, ये मुद्दा उठाया गया था, ये मांग की गई थी कि पितृसत्तात्मक समाज को क्या कर दो, अंत कर दो, उसको ख़त्म कर दो। इसमें महिलाओं के द्वारा शिक्षा के अधिकार की मांग रखी गई कि महिलाओं, महिलाएं भी क्या कर सकती है, अब शिक्षा या एजुकेशन को प्राप्त कर सकती है और शिक्षा का जो राइट है, एजुकेशन राइट, वो भी महिलाओं को मिलना चाहिए। और दूसरी लहर के थ्रू उसको भी एक्सेप्ट कर लिया गया था। इस समय बहुत बड़ी मात्रा में अमेरिका और यूरोप में महिलाओं की शिक्षा का विकास हुआ। अमेरिका में, यूरोप के, यूरोपियन जो कंट्री है वहाँ पर भी क्या हुआ, महिलाओं को शिक्षा देना शुरू कर दिया गया और महिलाएं क्या हुई, पढ़ने लगी। ठीक है, वो शिक्षित हुई। देन उसके बाद उनको कोई रोजगार भी प्राप्त हुआ। रोजगार प्राप्त करने के बाद उनको क्या हुआ, आर्थिक अधिकार भी मिल गया। ठीक है, तो देखो शिक्षा के अधिकार के थ्रू उनको एक्स्ट्रा अधिकार और मिलने लग गए। ठीक है, जैसे उनको मतलब शिक्षा का अधिकार मिला तो उनको रोजगार भी प्राप्त हो गया। ठीक है, मतलब वो कंधे से कंधा मिलाकर मतलब पुरुषों के साथ चल सकती है। तीसरी बात, उनको इनकम भी मिलने लगी, मतलब आर्थिक अधिकार से भी उनको जोड़ दिया गया। ठीक है, अब इसके बाद बोला गया इसमें महिलाओं ने पुरुष के समान वेतन की मांग रखी। मतलब अगर मान के चलो पुरुष और स्त्री दोनों के दोनों क्या कर रहे हैं, एक ही तरह का काम कर रहे हैं। ठीक है, जैसे मान के चलो जहाँ पे पुरुष काम कर रहे हैं वहाँ पे स्त्री भी काम कर रही है और दोनों का काम क्या है, बिल्कुल जो भी वर्क है वो बिल्कुल क्या है, सेम है। तो फिर सैलरी भी क्या मिलनी चाहिए दोनों को, सेम। ये नहीं कि ये स्त्री है इसको सैलरी कम मिलेगी, ये पुरुष है इसको ज़्यादा मिलेगी, ऐसा नहीं। ठीक है, तो महिलाओं ने क्या करी, अपने पुरुष के समान हमें भी वेतन, जितना पुरुष को दे रहे उतना वेतन हमें भी मिलेगा, क्योंकि काम भी क्या है, सेम है। लेकिन ऐसा हो सकता है कि मान के चलो पुरुष क्या कर रहा है, किसी बड़ी कंपनी में काम कर रहा है, लेकिन महिला क्या कर रही है, पियोन है या फिर चौकीदारी कर रही है, मान के चल सकते हैं। लेकिन क्या होगा इससे, तो सैलरी तो कम मिलेगी वो पोस्ट के हिसाब से, लेकिन अगर पोस्ट क्या है, लेवल क्या है, सेम है, तो वेतन क्या मिलना चाहिए, बराबर। ठीक है, इस लहर ने महिलाओं पर होने वाले व्यक्तिगत मतलब पर्सनल, मनोवैज्ञानिक और लिंग संबंधी अत्याचारों पर ध्यान आकर्षित किया। तो इन मुद्दों पर क्या दिया गया था, जो भी ये अत्याचार हो रहे थे इस पर क्या हुआ, ध्यान आकर्षित किया था इस लहर के अंतर्गत, दूसरी लहर के अंतर्गत, और इन अत्याचारों से मुक्ति दिलाने के लिए भी मांगे रखी गई थी। अब देखो इसके बाद बोला गया अपना तीसरी लहर नारीवाद। ठीक है, तीसरी लहर देखो सबसे सिंपल कॉन्सेप्ट तो यही है, इसको मैंने आपको अभी बताया था यही। यह लहर सन 1990 में शुरू हुई थी तथा ये लहर वर्तमान में भी विद्यमान, मतलब आज भी ये मौजूद है, आज भी ये लहर चल रही है।
ठीक है, ये जो तीसरी धारा है वो आज भी चल रही है नारीवाद की। इसमें महिलाओं ने राजनीतिक अधिकारों की मांग की है। मतलब महिलाएं क्या करती है, इसमें राजनीतिक अधिकारों की मांग करती है कि हमें पॉलिटिक्स में, जैसे कि पहली लहर में भी किया गया था ना कि राजनीतिक अधिकार मिलने चाहिए, लेकिन पहली लहर के थ्रू ज़्यादा विकास नहीं हुआ, तो क्या हुआ, राजनीतिक अधिकार मिलने चाहिए। तीसरी लहर में भी इसका मुद्दा रखा गया था अलग से। जो अधिकार और मांगे पहली और दूसरी लहर में पूरी या उठाई नहीं जा सकी, उन सभी अधिकारों और मांग को तीसरी लहर में उठाया गया। ठीक है, वो सारी की सारी अधिकार या फिर मांग किस में रख दी गई, तीसरी लहर में रख दी, जो दूसरी या पहली में नहीं रखी जा सके थे। बीसवीं सदी में नारीवाद अब केवल यूरोप, उत्तरी अमेरिका तथा यहाँ तक ही सीमित नहीं था। मतलब पश्चिमी देश जो है ना, पश्चिमी दुनिया, वहाँ तक सीमित नहीं था, अब वो पूरे के पूरे विश्व में फैल गया है। क्या फैल चुका है, नारीवाद। तो ये थी अपनी तीन धाराएं या लहर जो नारीवाद के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। ठीक है, तो अगर आपके एग्ज़ाम में आता है कि नारीवाद किसे कहते हैं या नारीवाद से आप क्या समझते हैं, नारीवाद की मुख्य धाराएं बताइए, तो आप इतना जो मैंने आपको बताया फर्स्ट पार्ट में, जो नारीवाद का फर्स्ट पार्ट है जिसमें हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा था, वो सेकंड पार्ट जो कि अपना ये वाला था तीसरी लहर तक का, वो आप इतना लिख सकते हो, इतना आपके लिए बहुत है, मतलब जो आंसर है इतना आपके चल जाएगा। देन इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे जो कि अपना लास्ट पार्ट होगा नारीवाद का। फिर उसके बाद फिफ्थ जो यूनिट होगी उसके बाद अपनी जो यूपीटी है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बाकी आपके एग्ज़ाम को बस एक ही दिन बचा है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लर्निंग प्रोसेस पे ध्यान दीजिए। ठीक है, जो भी मैंने आपको पिछली वीडियोस में मतलब फोर्थ पार्ट तक, फोर्थ यूनिट तक जो मैंने आपको बताया उसको आप रिपीट करिए, दोबारा से देखिए वीडियोस, उसको और ज़्यादा समझिए ताकि आपको हेल्प मिले और आपको पता लगे कि आंसर कैसे लिखना है। ठीक है, जैसे मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दी है, ठीक है, जो वर्ड मैंने अपने एक्सप्लेनेशन में यूज़ किए हैं वो भी आप लिख सकते हो। देन सेकंड थिंग कि नोट्स में भी जो लिखा है वो भी आपको लिखना है। ठीक है, नोट्स में लिखना है, देन नोट्स में जो लिखा है वो लिखना है, प्लस जो मैंने एक्सप्लेनेशन दी है वो भी आप ऐड कर सकते हो टॉपिक के अंदर। ठीक है, उसके बाद ही जो आपका प्रॉपर आंसर है वो बन जाएगा। और एक और बात कि आपको ब्लैक पॉइंट तो ज़रूर बनाने, क्योंकि ये आपका फर्स्ट टाइम है कॉलेज के अंदर, तो विदाउट ब्लैक पॉइंट के अगर आप लिख के आते हो तो आपके मार्क्स बहुत कम चांसेस हो गए कि आपको सही मार्क्स मिले, क्योंकि पैराग्राफ कोई नहीं पढ़ता, ज़्यादातर आंसर, सारे के सारे आंसर आपके पॉइंट में होने चाहिए। ठीक है, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि आपके जितने भी आंसर हो वो पॉइंट्स के अंदर हो। ठीक है, ब्लैक पेन से आपको हेडिंग लिखनी है। ठीक है, हर एक जो कॉन्सेप्ट है उसको ब्लैक पॉइंट से लिखना, ठीक है, ब्लैक पॉइंट से। देन उसके बाद मैंने जो एक्सप्लेनेशन दिया और नोट्स जो लिखे हैं उसको आप लिख दोगे, इतना चल जाएगा।
सो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप गाइस आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पा सकते हैं। सो गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। So thanks for watching this video.